Hi friends, multi cap mutual funds वो होते हैं जिसमें पच्चीस परसेंट पैसा लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में invest होता है। दोस्तों large cap, mid cap, small cap stocks कौन से होते हैं ये मैंने अपनी वीडियोस में कई बार आपको बताया, लेकिन अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। लार्ज कैप स्टॉक्स होते हैं इंडिया की top hundred companies, next one fifty companies होती हैं मिड कैप कंपनीज और बाकी सारी कंपनीज कहलाती हैं स्मॉल कैप कंपनीज। तो मल्टी कैप म्यूचुअल फंड में पच्चीस परसेंट पैसा large cap, twenty five percent mid cap और twenty five percent small cap stocks में लगता है और बाकी पच्चीस परसेंट फंड मैनेजर देखता है कि कहां पे लगाना है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Nippon India multi cap fund का रिव्यू करेंगे, देखेंगे किस टाइप के रिटर्न्स इसमें मिल रहे हैं, कैसा रिस्क लिया गया है, कैसा इसका पोर्टफोलियो है। फ्रेंड्स, मैंने अपने Instagram Channel का लिंक और बाकी अदर यूजफुल लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिए हैं, आप जाके उनको भी एक्सप्लोर कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Friends, Nippon India multi cap fund में अगर आप invest कर रहे हैं तो मिनिमम फाइव सिक्स ईयर्स का टाइम होराइजन आपका होना चाहिए। दोस्तों वैसे तो किसी भी इक्विटी म्यूचुअल फंड में invest करें तो पांच छह साल का टाइम लेके ही चलना चाहिए, तभी बढ़िया रहता है। अगर ज्यादा लंबा टाइम आप लेके चल रहे हो तो और बढ़िया है। लॉन्च हुआ था ये फंड उनतीस मार्च दो हज़ार पाँच को, तो ऑलमोस्ट नाइनटीन इयर्स कंप्लीट हो गए हैं इस फंड को। इसका एन ए वी यानी प्राइस पर यूनिट है to fifty five. Expense ratio हमें बताता है कि कितनी फीस मैनेजमेंट चार्ज करेगी आपके म्यूचुअल फंड को मैनेज करने के लिए, वो है इसका one point six four percent. Category average का है टू परसेंट, तो कैटेगरी से कम इसका एक्सपेंस रेशियो है, जो कि अच्छी बात है। एसेट अंडर मैनेजमेंट यानी टोटल twenty seven thousand seven forty six crore का पैसा इसमें लगा हुआ है फंड में। मिनिमम investment की बात करें तो हंड्रेड रुपीज से आप कर सकते हैं, चाहे आप लमसम investment करें चाहे sip से करें, लेकिन हंड्रेड रुपीज में कुछ बनता नहीं है, तो कम से कम पांच सौ हजार रुपए की sip आप इसमें जरूर करें, तभी आपको कुछ अच्छा वेल्थ क्रिएशन दिखेगा लंबे टाइम में। पोर्टफोलियो की बात करें तो लार्ज कैप यानी टॉप हंड्रेड स्टॉक्स में फोर्टी टू परसेंट का एक्सपोजर है, मिड कैप स्टॉक्स में ट्वेंटी सिक्स परसेंट और स्मॉल कैप स्टॉक्स में ट्वेंटी नाइन परसेंट का एक्सपोजर है। टोटल एक सौ दो स्टॉक्स में investment है। टॉप के टेन स्टॉक्स में thirty three point seven percent का एक्सपोजर है, टॉप के थ्री सेक्टर्स में twenty six point eleven percent का एक्सपोजर है। टॉप के टेन स्टॉक्स कौन से हैं वो देख लेते हैं। H D F C bank, E I H, I C I C I bank, Linde India, Reliance Industries, Axis Bank, Bajaj Finance, Larsen and Toubro, Max Financial Services, State Bank of India जैसे कंपनीज आपको मिल जाएंगी। पास्ट रिटर्न्स देख लेते हैं इस फंड ने कितने बना के दिए हैं। अगर किसी ने वन लाख invest किया है तो कितना अमाउंट बना है। एक साल पहले अगर बात करें तो एक साल में ऑलमोस्ट डेढ़ गुना पैसा हो गया है, one lakh fifty four thousand बना है, फिफ्टी फोर परसेंट की रिटर्न आई है। वहीं कैटेगरी एवरेज में फोर्टी नाइन परसेंट की रिटर्न आई है, तो उसको आउट परफॉर्म इसने किया है। तीन साल पहले किसी ने इसमें वन लाख invest किया है तो पैसा सवा दो गुना बन गया है, दो लाख चौबीस हजार बन गया है, तीस परसेंट की ग्रोथ आई है। वहीं कैटेगरी एवरेज में twenty two point nine percent की ग्रोथ है। पांच साल पहले किसी ने invest किया है इसमें एक लाख रुपए, तो उसका बन गया है दो लाख अट्ठावन हजार, यानी ढाई गुना हो गया है, Twenty point eight nine percent की रिटर्न आई है, twenty one point four percent की रिटर्न है कैटेगरी एवरेज में। दस साल पहले किसी ने invest किया है तो पांच गुना पैसा हो गया है, पांच लाख नौ हजार बन गया, सत्रह परसेंट की रिटर्न आई है। कैटेगरी एवरेज से थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस है दस साल के पीरियड में। कैटेगरी एवरेज की रिटर्न है eighteen percent. Since two thousand five, यानी जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है उन्नीस साल हो गए हैं, इसने एक लाख का बना के दिया है पच्चीस लाख, अठारह पॉइंट पांच परसेंट का रिटर्न दिया है। sip के रिटर्न्स देख लेते हैं। अगर किसी ने दस हजार महीने की sip करी है एक साल पहले तो फंड ने बना दिया है एक लाख पचास हजार का कॉर्पस, रिटर्न दिया है उनचास परसेंट का। तीन साल पहले sip करी है तो five lakh seventy thousand amount बना है, थर्टी टू परसेंट की रिटर्न आई है। पांच साल पहले sip करी है टेन थाउजेंड की तो twelve lakh sixty six thousand का अमाउंट बना है, थर्टी परसेंट की रिटर्न आई है। पैसा डबल हो गया है पांच साल में धीरे धीरे दिया हुआ। छह लाख रुपए invest हुआ और बारह लाख से ऊपर का अमाउंट बन गया है इस फंड में। दस साल पहले किसी ने sip करी है तो थर्टी टू लाख का अमाउंट बन गया, नाइनटीन परसेंट की रिटर्न आई है। अब रिटर्न्स तो हमने देख लिए, अब देख लेते हैं कैसा रिस्क इस फंड में लिया गया है। स्टैंडर्ड डेविएशन हमें बताता है दोस्तों, सबसे पहले स्टैंडर्ड डेविएशन देखेंगे। स्टैंडर्ड डेविएशन बताता है कि कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी रहेगी, कितना ज्यादा रिस्क फंड में है। स्टैंडर्ड डेविएशन इसका फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन है, कैटेगरी एवरेज का है फोर्टीन पॉइंट फाइव फोर, यानी उससे कम है, तो इसका मतलब लो वॉलेटिलिटी इसमें है, कम रिस्क है। शार्प रेशियो दोस्तों हमें बताता है कि रिस्क फ्री एसेट के मुकाबले कितना ज्यादा फंड रिटर्न दे रहा है, तो शार्प रेशियो इसका वन पॉइंट थ्री थ्री है, कैटेगरी एवरेज का पॉइंट नाइन है। तो जितना ज्यादा शार्प रेशियो उतना बढ़िया रहता है। तो फंड में बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स मिल रहे हैं, यानी रिस्क जितना लिया गया है उस हिसाब से रिटर्न्स काफी अच्छे ये फंड दे रहा है। अल्फा में बताता है कि बेंचमार्क के मुकाबले कितना ज्यादा रिटर्न आ रहा है और अल्फा इसका है सिक्स पॉइंट थ्री फोर, वहीं कैटेगरी एवरेज का पॉइंट नाइन फोर। तो better risk adjusted returns fund में अपने को देखने को मिल रहे हैं। तो रिस्क रेशियोज देखें तो काफी अच्छे इस फंड के हैं। तो फ्रेंड्स ये था Nippon India multi cap fund का रिव्यू। आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। Thank you for watching.